दुनिया की चौंतीस कंट्री के मिलिट्री पर्सनल मेरे कमांड के नीचे था।
करेक्ट.
उनकी पहली गाड़ी जैसे आए, इसने अपना एक रॉकेट लॉन्चर उड़ा दिया। It was counted later 237 dead bodies.
धरती अंबर भी झूम उठे जब वीर धरा पर आते हैं। धरती अंबर भी झूम उठे जब वीर धरा पर आते हैं। अंधकार को चीरने वाली नई किरण वो लाते हैं। हाय, मैं हूं RJ Swati. Red FM बजाओ फॉर अ कॉज का इनिशिएटिव We For Veterans आप सुनना शुरू कर चुके हैं और ऐसे ही एक वीर इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं। And coming from a defense family myself, I've had the good fortune of knowing that my father has had the honor of meeting him when both of them were serving in UN peacekeeping. We for Veterans May, it is an honor to have Lieutenant General Satish Nambiar. He's a soldier, he's a peacekeeper, he's a scholar. General Saab, welcome to the studios.
Thank you very much Swati.
The Armed Forces Flag Day. थोड़ा सा कुछ उसके बारे में शेयर करें आप अपनी फीलिंग्स, आपकी, आपका experience, you know, your your connection to it.
सबसे पहले मैं <clears throat> आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपने <clears throat> इस प्रोग्राम के लिए मुझे यहाँ आपके स्टूडियो में, Red FM के स्टूडियो में बुलाया है। और मैं यही कहूँगा शुरू शुरू में कि मैं ऐसा शख्स हूँ जो करीब 40 साल इंडियन आर्मी की यूनिफॉर्म में निकाला हूँ कि मेरी ये जो 40 साल की एक्सपीरियंस में है, मैंने इंडियन आर्मी जवान के मुकाबले में किसी को देखा नहीं इस दुनिया में। Is the best in the world as far as I am concerned. मैं उनमें से कुछ सीनियर ऑफिसर्स में ऐसे हूँ जो आ, दूसरा विदेशी विदेश में काफ़ी विदेशी ट्रूप्स के साथ भी आ, काम किया है।
काम किया है, yes.
जैसे मैंने स्टाफ कॉलेज ऑस्ट्रेलिया में किया था as a young major in 1968।
Oh wow.
मैं 1977-78 में एक इंडियन आर्मी ट्रेनिंग टीम के साथ था इराक में, बगदाद में, तो वहाँ के लोगों के साथ मिला है। फिर मैं मिलिट्री एडवाइज़र था लंदन में, तो वहाँ की और यूरोप की वहाँ देखा। और आखिर में मेरे सर्विस के करीब करीब एंड के दौरान 1992-93 में मैं United Nations peace keeping forces का हेड था, हेड ऑफ द मिशन था इन फॉर्मर यूगोस्लाविया, जहाँ पे काफ़ी लोगों को ये पता नहीं होगा, लेकिन मुझे ये प्रिविलेज था करीब दुनिया की चौंतीस कंट्री के मिलिट्री पर्सनल मेरे कमांड के नीचे था, तो मैंने लोगों को देखा है।
Correct, correct. I know very few people understand that, yes.
तो मैं जब कहता हूँ कि Indian Army is among the best, the best I would say, ये स्पेकुलेशन के तौर पर नहीं है, ये एक्सपीरियंस के तौर पे है, क्योंकि मुझे ये यूनिक पोजीशन मिला था ये कंपैरिजन ड्रॉ करने की।
And this is the reason we have uh, General Saab here today with us. We'll go through your um, uh, you know decoration sir. बहुत छोटी सी कोशिश होगी पर मैं आपके बारे में जनता को थोड़ा सुनाना चाहूँगी। 65 और 71 की लड़ाई में जनरल नाम्बियार ने शिरकत करी है, जिसके लिए वीर चक्र से इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। High Commission of India in London में जनरल मिलिट्री एडवाइजर रह चुके हैं। युगोस्लाविया में यूनाइटेड नेशंस प्रोटेक्शन फोर्स के पहले force commander and mission head रह चुके हैं। ये लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन ये बताना भी बहुत ज़रूरी है कि 2009 में जनरल नाम्बियार को Padma Bhushan से भी सम्मानित किया जा चुका है। दो तीन लाइफ के जो माइलस्टोन्स होते हैं ना सर, जैसे ज़िंदगी में बंदा एक ही माइलस्टोन हाजिर हासिल करता है, फिर दोबारा जन्म लेना पड़ता है। आपने एक ही लाइफ में वो दो तीन माइलस्टोन्स जो हैं जनरल साहब, उन पे भी काबू पा लिया है। मैं अगर आपसे पूछूं कैसा रहा आपका सैन्य career, you know, the feeling of proud is there, mixed emotions, maybe some regret. Looking back, how do you feel?
There is no question कि that feeling of pride is the paramount thing, because I think you have to be lucky to have the privilege of having such uh, uh, people to, to command.
Illustrious, yeah.
You know, that's a, it's a, because there's a, there's a bonding which exists in the Indian Army in particular. I, I, I haven't seen too many armies which, which have this. That's why I mentioned this. It's
आपका करियर जो है पीछे जो आप देखते हैं, एक, एक तार जो है वो कंटिन्यूसली चल रही है आपकी बातों से।
<laughs>
आप क्रेडिट देते हैं अपने सारे उन जवानों को जिनको आपने कमांड किया है, उन उन प्लेटून्स को जिन्होंने आपने कमांड किया है, because you know it is often said a general is as good as the the soldiers of the platoon that he commands, you know, is as good as the people. The people are the uh, the force behind, you know, a good general and a vice general.
लेकिन उसमें उसमें तो इतनी सच्चाई है, there is no question about it, क्योंकि हमारे वो जवानों की जो <clears throat> उनसे परफॉर्मेंस लेना हमारा काम है, लेकिन परफॉर्मेंस उनकी है।
जी जी
एंड uh, अगर हम अच्छी कमांडर हैं, विच इज़ अगेन हमारे जो इंडियन आर्मी की ट्रेट है कि हम we lead from the front, यानी कि नहीं है कि सौ गज पीछे होके इनको बोले कि हाँ बढ़ आगे बढ़ो, दुश्मन को सामना, हम उनके साथ हैं आगे। तो ये है हमारी जो मेरे ख्याल से खास ताकत जो है यंग ऑफिसर्स की।
जनरल साहब, आप कई मिलिट्री ऑपरेशंस का हिस्सा रहे हैं। 1971 के युद्ध के दौरान आपको आपकी वीरता के लिए वीर चक्र से सम्मानित किया गया। मैं चाहती हूं कि 10 दिसंबर 1971 का दिन आप रीलिव करें और हमारे देखने और सुनने वालों को बताएं कि उस दिन क्या हुआ था।
अरे इसकी जो कहानी है वो तो बहुत लंबा चौड़ा हो सकता है, लेकिन मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि हम हमारी जो टास्क थी वो तीन दिसंबर की रात को हम हमने बॉर्डर जब क्रॉस किया तो इट वाज ऑल अपना ऑन फुट था, हमारे पिट्ठू लगा के हम दोनों गाड़ी शाड़ी नहीं था, ये cross country movement through marsh and across. तो हम तीन दिसंबर की रात को निकले थे बॉर्डर से और फिर बीच में दो चार एक्शंस थे, फिर ब्रह्मपुत्र रिवर की एक ट्रिब्यूटरी हम क्रॉस किए थे कंट्री बोट्स में लोकल्स की मदद से, और ये जमालपुर गैरिजन के पीछे आके हमने रोड ब्लॉक लगाए थे।
और ये नौ दिसंबर की रात को हम वहाँ पहुँचे थे जमालपुर के साउथ साइड पे, यानी कि दुश्मन के पीछे था।
पीछे।
दुश्मन का एक बटालियन गैरिसन था वहाँ पे, तो उनके थर्टी वन बलूच बटालियन था वहाँ पे। तो हमारी बटालियन था first battalion the Maratha light infantry, जिसको कहते हैं जंगी पलटन, उसका पुरानी नाम है उसकी। तो फिर दस तारीख के रात को हम लोगों को उस पोजीशन पे हमला करने का ऑर्डर्स मिले थे। अचानक दुश्मन जो हैं, करीब बारह बजे की बारह बात है, बारह बजे रात की बात है, मेरी जो सामने एक प्लेटून, हमने प्लेटून मतलब करीब तीस पैंतीस लोगों की एक टोली है, वहाँ पे डिप्लॉय किया था। तो उनके हमारा एक कैप्टन मेरा सेकंड इन कमांड था, उन्होंने मुझे रेडियो पे बता दिया कि वहाँ जमालपुर से गाड़ियों की आवाज़ आ रही है बाहर निकलने की। करीब बारह बजे कुछ देर बाद उनकी पहली गाड़ी जैसे आए, इसने अपना एक रॉकेट लॉन्चर उड़ा दिया और बस वो उस रॉकेट लॉन्चर से वो गाड़ी आ, क्या बोलते हैं, वेंट अप इन फ्लेम्स, और फिर all hell broke loose literally, क्योंकि फिर उन लोगों ने अपना हमला शुरू कर दिया। तो उनका वॉर क्राई वगैरह करा के हमारे पोजीशंस पे हमला करने की कोशिश। और this was quite unexpected actually. And मैं इसमें this is where I think मैं माय क्या बोलते हैं वो जो my pride in my men came up, because इन लोगों ने बस दे डट के वहाँ हम हम उनके साम साथ ही थे फॉरवर्ड ट्रेंचेस में। और मेरा कहना सिर्फ इनको यह था कि बस आप लोग जैसे कोई टारगेट मिले तब फायर करो, अंधाधुंध फायर मत करो, क्योंकि आप लोगों की एमुनिशन ख़त्म हो जाएँगी और अगर आपकी एमुनिशन ख़त्म हो जाएँगे तो आप ख़त्म हैं। So my main challenge was to control the to have controlled fire.
To have controlled.
और ये मेरे ख्याल से इन्होंने क्या, I can't say anything more than have express my great pride in in their performance, because उन लोगों ने बस मेरी जो बात मान ली और मैं ट्रेंच से ट्रेंच जाके इन लोगों को बताता था controlled fire that my men, क्योंकि इन लोगों आते रहे वो, बस वो गिर पड़े एक एक, और फिर सुबह चार बजे साढ़े चार साढ़े चार बजे के करीब फायरिंग, कुछ लोग निकल गए थे हमारी कंपनी और दूसरे कंपनी के बीच में से थोड़ा गैप था, कुछ निकल गए थे ढाका की तरफ, लेकिन उनका तो हम बुरा हाल कर दिया था।
हाँ।
और फिर करीब साढ़े चार के करीब उनकी तरफ से सरेंडर का रिक्वेस्ट आने का, तो एक एक करके वो मेरे मेरे कंपनी के बीच में कुछ बीस पच्चीस लोग आए हैं दूसरे कंपनी के, के।
सरेंडर।
और जैसे इस, अपना रोशनी आ गई तब हमने हमको नज़र आया कि क्या हम लोगों ने अचीव किया, क्योंकि एक्चुअली असलियत में It was counted later 237 dead bodies.
हम्म।
वही हमें जब मैं जब उसके बारे में सोचता हूँ तो मेरी यही ख़ास जो बात मेरे दिमाग में ये आते हैं कि अपने हमारे जवानों की जो respond the manner in which they responded to my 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 command which gave me a great sense of pride.
जी।
It, it is it is what carries me through today.
Sir, सबसे पहले तो ये जानना चाहूंगी कि जिस तरह 1971 की लड़ाई में आपने अपनी सेफ्टी की परवाह ना करके ट्रेंच टू ट्रेंच जाकर अपने साथियों की हौसला अफजाई करी और इसी वजह से दुश्मन 40 यार्ड करीब होने के बावजूद फेल हो गया, प्लान जो है वो फेल हुआ, आपने कब्जा किया, सरेंडर किया उन लोगों ने। मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या हो, चल रहा होता है उस टाइम पे, जो युद्ध का माहौल होता है, ऐसे में सैनिक के मन में क्या चल रहा होता है, and for someone like you who is commanding, उस वक्त लिए गए डिसीजन आपको पता होते हैं कि वो इफेक्टिव ही होंगे, वो फ्रूटफुली आपको रिजल्ट डिलीवर करेंगे?
कि हमारे जो जवान हैं क्या मोटिवेट करते हैं इनको कि ऐसे मौके पे वो अपना जान तक कुर्बान करने के लिए तैयार होते हैं। वो it is that fellow feeling, you know, being part of a team. वो जो है ना यूनिट की, जो है हमारे यूनिट और सब यूनिट जो हम कहते हैं ना, बटालियन, बटालियन, पलटन, is is the main thing which carries them.
पलट।
वो पलटन के लिए वो कुछ भी दे देंगे। वो क्यों जवान क्यों, हम भी हम अपना जान जान कुर्बान करने के लिए। That is what motivates us.
Sir, not have you served your own country but internationally also, मतलब देश में तो नाम कमाया है पर विदेश में भी आपने नाम रोशन किया है। युगोस्लाविया में यूएन पीस कीपिंग फोर्स के कमांडर के तौर में आपने अपनी छाप छोड़ी है। ऐसा क्या है जो भारतीय सैनिक को न केवल देश में बल्कि विदेश में भी गर्व और ईमानदारी से कार्य करने के लिए प्रेरित करता है?
You it's basically your professionalism. और हमारी प्रोफेशनलिज्म जो मैं मैंने तो क्या हासिल किया, इतने साल अपने फ़ौज में नौकरी किया है, तो गॉट इट बिकॉज वो इंडियन आर्मी की जो ग्राउंडिंग के वजह से था। सो मैं उनको दिखा सका कि मैं I am professionally, they can not beat me. And and I must say, एक तो ये है कि अपने it's it's not only, it's a common feature. एक बार उनको कॉन्फिडेंस आ गया कि हाँ ये हमें लीड करने की काबिल है, तो उनकी जो कोऑपरेशन और रिस्पांस जो है में कोई कमी नहीं था। ये जो है
No, no, very true. To have a command of 34 different nations uh, के officers under you, I mean, it's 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 unfathomable. I mean, to imagine, uh, you know.
no no it's a great privilege and honour.
So it's it's I'm sure. Red FM पर हम और पूरा देश ये कह रहा है We For Veterans, जहां पर पूरा देश हमारे पूर्व सैनिकों और उनकी फैमिली के शौर्य और बलिदान पर गर्व कर रहा है। जो इस मुहिम का हिस्सा बने देश के नागरिकों को आप क्या कहना चाहेंगे सर? दो शब्द for the citizens of this country.
उनके सपोर्ट के बजाय हम क्या कर सकते हैं, हम उनके सपोर्ट के ऊपर मुनहसिर हैं सब कुछ। और अगर और उनके लिए भी हमारी जो हम भी जो करते हैं वो उनके लिए करते हैं, तो वो भी एक किस्म के एक रिकग्निशन है And there must be gratitude की एक्सप्रेशन है, आप कह सकते हैं। We as citizens owe them something and uh, we must not we must not be stingy in, in, in expressing that uh, gratitude, I think, because those who need help uh, must get it when it is needed. And वो वो अगर um, uh, हम सपोर्ट नहीं कर सकते हैं, then it is, I think, something lacking in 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 terms of uh, uh, your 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 recognition of their valor and sacrifice.
It was a pleasure having you General Satish Nambiar with us. ये हमारे लिए गर्व की बात है कि आप हमारे स्टूडियो में आए हैं और हमें इतना इंस्पायर किया है and you enthralled us with such beautiful stories you know. उम्मीद करते हैं आपसे एक बार फिर जल्दी से मुलाकात होगी sir.
Thank you very much.
जय हिंद।
Yeah, Jai Hind.